अब आगे बढ़ते हैं और अब जो अगली खबर है वो दिल्ली से है जहां दिल्ली सरकार का पार्किंग भोटाला सामने आया है एक RTI से खुलासा हुआ है कि दिल्ली सरकार के 11 बस डिपो ऐसे हैं जहां क्लस्टर बसें पार्क की जा रही है ये RTI 24 सप्रेल 2017 की है इसके मताविक दिल्ली सरकार के 11 बस डिपो में 1650 क्लस्टर बसे खड़ी की जा रही है ये क्लस्टर बसें प्राइवेट ऑपरेटर्स चलाते हैं जबकि प्रदूशन और बसों की कमी से जूज रही दिल्ली के लिए केज़िवा सरकार ने नई बसे नहीं खरीदने की पीछे ये तर्क दिया था कि इलेक्ट्रिक बसें खरीदने थी लेकिन बसे पार्क करने की जगहर नहीं होने की वज़़े से सरकार अभी तक बस नहीं खरीद पाई है RTI कारेकरता संजीव जैन का आरोप है कि दिल्ली सरकार और प्राइवेट ओपरेटर्स के बीच साथ गांट की वज़े से बसे सरकारी जगह में खड़ी की जा रही है दिल्ली में 2011 में ततकारीन शीरा दिक्षित सरकार ने क्लस्टर बस सर्विस शुरू की थी जिसके तहट प्राइवेट ओपरेटर्स को बसे चलाने थी और उसके रख रखाव की जम्यदारी भी प्राइवेट ओपरेटर्स की ही थी प्राइवेट कंपनियों की कलस्टर बसे खड़ी होती है तो दिल्ली सरगार की पास से जो मैं को रिप्लाई मिला ये जवाब है उसमें ये बताया गया कि दिल्ली के अंदर दिल्ली सरगार के जो 11 बस डिपो ऐसे है जहां पर प्राइवेट कंपनियों की खड़ी होती है हर डिपो के अंदर अंदर अलएले कॉनलेटी है किसी में कितनी बसे किसी में कितनी तो टोटल देखा जाए तो तरिक दो यार के आसपास बसे उसके अंदर खड़ी होती है यह आटी आई हम आपको दिखाना चाहेंगे आप देखिए यह जो जवाब है इसका यहां पर यह डिटेल्स दी हुई है कि यह बसे हैं यह डिपो हैं कुल मिलाकर यह 11 डिपो हैं जिनके अंदर यह इतनी बसें फिलहाल खड़ी हो रही है और उनको अगर जोडते हैं तो यह 16 151 तो खड़ी होती है पर जगे इसमें डिपो में बहुत है इन डिपो के अंदर तक हैं दस यार के आसपल बसे खड़ी हो सकते हैं तो वजह यह बताए गई थी कि जो एलेक्ट्रिक बसे हैं वो दरसल इस्टे नहीं खरीदी गई क्योंकि पार्किंग स्पेस नहीं है और य ऑपर फिर से बताबें यह बता दें हैं जो आटी आई है यह 24 अपरेल 2017 की है इसके मताबक दिल्डि सरकार के ग्यारे बस डिपो में 1650 खड़ी की जा रही है और यह उपरेटरश चलाते हैं जबकि प्रदूशन और बसों की कमी से जूझ रही दिल्ली के लिए। केज जिवाल सरकार ने नई बसे नहीं खरीदने के पीछे तर्क ये दिया था कि इलेक्ट्रिक बसे खरीद नी थी लेकिन बसी पार्क कहां की जाएं उसके लिए जगा नहीं थी और इसी वज़ह से सरकार अभी तक बस नहीं खरीद पाई है। दिली में 2011 में ततकालीन शीला दिक्षित सरकार ने ये कलस्टर बस सर्विस शुरू की थी जिसके तहट प्राइवेट ऑपरेटर्स को ये बसे चलानी थी और जो रखरखाब की जमेदारी थी वो भी प्राइवेट ऑपरेटर्स की थी। तो पहले ये ग्रीन टाक्स वसूला गया और जो पैसे उससे खटे हुए जहां पर उनका इस्तमाल होना था वहां पर नहीं किया गया और अब ये पार्किंग होटाला निकल कर सामने आया है।